जैसे कि मेरे पास एक स्क्वेर है धियान से देखना कंसर्प मचदार है और उसके उपर मैंने एक और स्क्वेर रखा उसके नीचे मैंने एक और स्क्वेर रखा उसके नीचे उसके उपर आचले मैंने एक और स्क्वेर रखा तो एक के उपर एक के उपर एक मैंने स्क्वेर प एक cube okay now this is not a two dimensional figure this is a three dimensional structure this is a 3D body and we call this 3D body as cube two points है A और B इनके बीच में कोई resistance अभी नहीं देखरा तो इसका यह मतलब है कि जो potential A पे होगा वही potential B पे होगा क्योंकि इनके बीच में कोई resistance नहीं है इसका मतलब VA is equal to VB and VA minus VB is equal to 0 इसका लोग कोई potential difference नहीं है इन में potential difference कब आएगा जब इन दोनों के बीच में एक resistance लगेगा तो जब तक कोई भी circuit में resistance नहीं है तब तक सारे points same potential पे होटे हैं यह चीज अपने द्याम में भी ठालो क्योंकि अगर यह समझ नहीं है तो आगे थोड़ी से डिफिकल्टी हो जाएगी talking about this word itself this word is made up of two further words one is alpha another is beta this bet comes from beta so like in English we have got the English alphabet similarly in other languages we have got their respective alphabets we have got Greek alphabet as well Greek means belonging to Greece Yunnan का Yunnan को सबने सुना है Greece so Greek alphabet से actually हमारे बहुत सारे English words जो है न वो ग्रीस से आया यानि Greek language से आया है वो French से आया यानि France की language से और वो Latin से आया है Latin Rome इटली की capital आप जानते हैं Rome so Rome में पुराने जमाने में लांगवेज उज़गा कटी थे उसे बोलते हैं Latin तो उन तीनो लांगवेज के मिक्स्चर से हमारे English actually बने है तो ग्रीक आल्फबेट का पहला English alphabet का फर्स्ट क्या है ए ग्रीक आल्फबेट का पहला लेटर है आल्फबेट और सेके लेटर है बीटा तो इन ही दो लेटर से हमारा यह वर्ड बना है आल्फबेट and this alphabet is used without any S because it is singular एक ही है English में जिरफ पूरी English language का जिरफ एक ही आल्फबेट है उस साधा नहीं है और उस एक आल्फबेट में आपके 26 letters है so clear